देश में भारतिय रेलवे की पहली सोलर पैनल वाली DEMU, डीजल इलेक्रिक मल्टिपल यूनिट ट्रेंग शुक्रवार को शुरू की गई रेल मंत्री सुरेश प्रभू सफतर्जन रेलवे स्टेशन से इस ट्रेंग को रवाना किया सौर उर्जा डेमो ट्रेंग के पास 6 ट्रेलर कोच हैं, साथ ही इसके जरे 21,000 लीटर डीजल की बचत की जा सकेगी इससे प्रतिवर्ष 12,000 रुपय की लागत बचत सुनिश्चित की गई है चेननाई की इंटीग्रल कोच फैक्टरी में निर्मित इस 6 कोच वाले रैक को दिल्ली के शकुर बस्ती वक्षोप में 100 पैनलों लगाये गए है इस ट्रेंग की छट पर 100 पैनल लगाया गया है ये केबिन में रोशनी करने के लिए और पंखा चलाने के लिए लगाया गया प्रतिएक कोच में 1600 पैनल लगाये गए हैं जिनकी कुल क्षमता 4.5 किलो वॉट है हर कोच में 120 एंपियर आवर क्षमता की बैटरिया लगी है इस ट्रेंग से प्रतिएक वर्ष 20,000 लीटर डीजल की बचट हो पाएगी इससे रेलवे को प्रतिएक वर्ष 12,000 रुप्य की बचट होगी प्रति कोच के हिसाब से प्रतिएक वर्ष 9 तन कार्बन उतसर्जन में भी कमी आएगी अगले 6 महीने में शकोल बस्ती वक्षोप में इस तरह के 24 और कोच तयार किये जा रहे हैं इस तरह से यह ट्रेंग पर्यावरन संरक्षन में भी सहायक होगी रेलवे द्वारा 25 वर्षों के में 3 करोड रुपय प्रति ट्रेंग की लागत बचत का अनुमान लगाया गया है इसके अतिरिक्त उसी समय की अवधी में प्रति ट्रेंग 1350 तन कार्बन डायोकसाइड की कमी हो सकती है बतादे की शिमला काल का टॉय ट्रेंग सहित छोटी लाइन पर पहले से सौर उर्जा से युक्त ट्रेंग चलाई जा रही है बड़ी लाइन की कई ट्रेंगों के एक या दो कोच में 16 पैनल लगाये गए हैं इसी तरह से राजिस्थान में भी 16 पैनल से युक्त लोकल ट्रेंग का ट्रायल हो चुका लेकिन इन में सौर उर्जा को संचित करने की सुविधा नहीं है